कि पेपसी को का वॉल्ड वाइड हिट कौन है? यूनिलीवर कौन चला रहा है? कौन चला रहा है? Mastercard, Vodafone, Deutsche Bank अगर किसी को नहीं पता तो गूगल कर लिजे और लगे याथ ये भी गूगल कर लिजे कि गूगल का हिट का हुँग जैसमीनिया धयाला दिन से कैसे ओ महल छोड कर बहाँ जाती थी क्योंकि उसे इंडिपेंजिन्स चाहिए था? सूपर थके में रितिक रोशन को वही इंडिपेंजिन्स चाहिए था इसलिए बॉलिवड के सूपर स्टार डांसिंग लेजंड रितिक रोशन अपने मूँ के उपर ब्राउन रंग लगा कर एक रियल लाइफ आदमी का किद्दा निवाया क्योंकि बॉलिवड में अगर गरीब और दलित दिखाना है तो सफेद चेहरा नहीं चलेगा अगर आपको मूवीज और टीवी शोज पसंद है तो सबस्क्राइब कीचे अबाउट फ्लिक चैनल को और बेल आइकाउन प्रेस करना मत भूलिएगा क्योंकि जब भी कोई नीव विडियो आए तो आपके पास नोटिफिकेशन दुरन पहुच जाएगा हाई मैं हूं मिस्टर एस अबाउट फ्लिक में आपका स्वागत है और आज हम बात करेंगे सूपर थकी के बारे में सूपर थकी एक रियल लइफ आदमी आनंद कुमार के जीवन पर आधरित है और यह फिल्म बहुत ही बड़िया बन सकती थी लेकिन कमर्शियल हिट बनाने के चक्कर में में धुनला हो गया एक आदमी जिसको अपनी एकादेमिक ब्रिलियन्स की वज़य से केंब्रिच में चांस मिला था लेकिन पैसे की कमी की वज़य से ओ नहीं जा सका उसके बाद IIT कोचीन में पढ़ाने से उसके पास आया पैसा और फिर उसका मोरल काउंपस गोट तर्ण और एक जायन कोचीन से स्टूदिंस का मामूली कोचीन सेंटर का कॉंपिशन दिखाना भी बहुत ज़रूरी नहीं था The main problem with the movie is the lead Whenever हम रितिक रोशन के बारे में सोचते है The image that flashes in our mind is him dancing to the tunes of धूममचाले with his rugged handsome looks I know Super 30 is his attempt of breaking his own stereotype But the brown makeup and an uneven accent cannot make up for his poor acting skills Nawaz को ले लेते यार He would have been a perfect cast for the whole role of Anandumar Oh, brown color का makeup तो बच जाता at least और इतनी अची plot में cast system अगर आप लाना ही चाते हो तो lead का cast mention तो करो बगेर ओ बताए पूरी फिल्म गुजाती Coming to the other characters Munal Thakku does her part perfectly Because she had less than nothing to do Virinda Saxena and Sadhana Singh As Anand's parents had better graphs over the accent than Ritik Aditya Srivastava reminded us more of Abhijit CID वाले दिन जाता आगे Super Ducky देखते देखते शायद movie के makers को भी CID दिखा रहे थे Aditya Srivastava while it was being shot और Pankas Tripati एक ऐसा बंदा जिसके उपर आपकी expectations बर गए थी after watching Wasipur Mirzapur fails to impress He got boring with his part committee and part serious acting Even the students who were supposed to save the movie उनके characters भी underdeveloped रहे गए My rating for the movie is 2 out of 5 अगर ये movie आपको पसंद आई तो आपको ये सारे movies भी चेक आउट करनी चाहिए Sir, Black, Iqbal, Tarei Zemine पर और चग दें अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक कीजे सब्सक्राइब कीजिए हमारी चानल को और ये वीडियो शेयर करे अपने दोस्तों के साथ आज के लिए इतना ही मिलते है अगले वीडियो में Mr.S की तरफ से अलविदा